तो अब लिखेंगे अ, न, अ। देखिए इसको अगर मैं ऐसे पढ़ूं, अ, न, आर तो खुद पता चल रहा है कि अ, न न के साथ जैसे ही आ की मात्रा जोड़ेगी, न थोड़ा बड़ा साउंड करेगा। अ, नार। तो जब आप शब्द लिखेंगे, वर्णों को मेल से जब आप शब्द बनाएँगे तो आपको ये देखना है कि किस शब्द, किस वर्ण के साथ हमारा मुँह थोड़ा खुल रहा है। ठीक है? किसी भी जिस शब्द के साथ मात्रा है उसको थोड़ा लंबा प्रोनाउंस किया जाता है। जैसे अनार, अनार, अ अ, न, आ, र, बन गया अनार। अ, ख, ब, आ, बा, र, क्या बना? जल्दी गेस करो। वेरी गुड, अखबार। आई होप आपको मैम की बात जो मैम समझाना चाहती हैं आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, तो अखबार। इस तरह से हमें आ की मात्रा में वर्ण जोड़ते जाना है, शब्द बनाते जाना है। अगर आपको मात्रा का ज्ञान है तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि दो वर्णों का शब्द है, तीन वर्णों का शब्द है, चार वर्णों का शब्द है। ठीक है, थैंक यू सो मच.